I am Paresh Solanki, international export import trainer and exporter. एक वीडियो में आपको बताऊंगा what is AD code and how to get it from bank. Learn free export import video series के आगे के वीडियो आपने नहीं देखे तो मेरे यूट्यूब चैनल में जाके आप पूरा जो है वहां पे देख सकते हो। और प्रैक्टिकली Export import सीखना चाहते हो तो आप हमारा everything about export import training join कर सकते हो। Let's start. What is AD code? AD code को बोलते हैं ऑथराइज्ड डीलर कोड। हमारी जो है आरबीआई है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है वो AD Code देती है। मतलब जिस बैंक की ब्रांच के पास AD Code है वही लोग ऑथराइज्ड डीलर है और वही लोग फॉरेक्स ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। मतलब क्या हुआ कि सारी बैंकों के पास तो AD Code है ही, बट बैंक की सारी ब्रांचों के पास, सभी ब्रांचों के पास AD Code नहीं है। मतलब क्या हुआ मैं आपको प्रैक्टिकली समझाता हूं। देखिए, अहमदाबाद के अंदर HDFC की सपोज 20 ब्रांच है। कितनी ब्रांच है? 20। अब ये 20 ब्रांच के अंदर AD Code नहीं होगा, जो मेन 2 ब्रांच या 3 ब्रांच के अंदर जो है AD Code होगा। इसका मतलब क्या हुआ कि जो मेन 3 ब्रांच है वही फॉरेक्स में ट्रांजेक्शन कर सकती है। बट आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जो दूसरी मतलब 3 ब्रांच के अंदर AD Code है और दूसरी 17 ब्रांच के पास AD Code नहीं है, तो वो जो 17 ब्रांच है वो खुद फॉरेक्स में डील नहीं कर सकती। मतलब जो पैसा आता है या पैसा भेजना है तो कन्वर्ट नहीं कर सकती। तो वो क्या करेगी, नियर बाय जो HDFC की बड़ी ब्रांच होगी वहां पे पैसे को कन्वर्ट करवा लेगी। मतलब आपकी ब्रांच के अंदर AD Code है या AD Code नहीं है कोई फर्क इतना नहीं पड़ता, बट AD Code हो तो अच्छी बात है, वरना कई लोग यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं कि सर मेरी जो ब्रांच है वहां पे तो AD Code नहीं है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपकी बैंक के पास AD Code है, बहुत हो गया। कोऑपरेटिव को छोड़ के सारी बड़ी बैंक के पास अपना AD Code होता है, ऑथोराइज्ड डीलर कोड होता है। मैंने बताया ऐसे कि सभी ब्रांच के पास नहीं होता है, बड़ी बड़ी ब्रांच के पास होता है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब आपका ट्रांजेक्शन होगा, पैसा आएगा या पैसा आपको भेजना है तो आपको जो है आपकी बैंक में जाना है और आपकी बैंक पूरा काम कर देगी, इसमें कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आएगा। तो Export import करने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो कोई भी अच्छी बैंक और बड़ी बैंक के अंदर आप अपना अकाउंट खुलवा लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। मतलब समझ में आया कि भाई HDFC के पास जो है हर ब्रांच के पास AD Code नहीं है, ICICI की हर ब्रांच के पास AD Code नहीं है, SBI की हर ब्रांच के पास AD Code नहीं है। बट आप कोई भी ब्रांच में खुलाओ, वो जो है अपनी बड़ी ब्रांच जहां पे भी नियर बाय है वहां से आपका ट्रांजेक्शन करके देगी, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। और यहां पे आता है AD 1 and AD 2, मतलब authorise dealer 1 and authorise dealer 2 यहां पे आता है। मतलब जो बैंक है उसको आरबीआई ने AD 1 code दिया हुआ है। जो मनी एक्सचेंजर है, जो फॉरेन करेंसी में डील करते हैं, जो एक्सचेंजर है, मनी एक्सचेंजर है, उसको आरबीआई ने AD 2 code दिया है। मतलब देखिए, कोई भी फॉरेन करेंसी में ट्रांजैक्शन होगा तो आरबीआई जो है पूरा उस पे ऊपर वॉच रखी हुई है और आरबीआई का पूरा उसके ऊपर कंट्रोल है। तो अच्छी बात है ना कि ये जो export import business है पूरा रूल्स एंड रेगुलेशन के साथ होता है, सेफ्टी के साथ होता है। तो यहाँ पे दो नंबर या गोलमाल की कोई गुंजाइश नहीं है, पूरा ट्रांसपेरेंट बिजनेस होगा। अब AD Code का क्या इंपॉर्टेंस है, तो हम जब Export करेंगे तो पहली बार कोई भी पोर्ट से Export करेंगे तो पहली बार एक्सपोर्टर या इंपोर्टर को AD Code रजिस्ट्रेशन करवाना रहता है। पहले क्या था कि हर पोर्ट पे अलग अलग मतलब डिफरेंट डिफरेंट रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है। जैसे कि पहली बार मुद्रा से आप Export करोगे तो मुद्रा पे AD Code देना पड़ेगा, दूसरी बार आप मुंबई से Export करोगे तो मुंबई पे आपको AD Code देना पड़ेगा। पहले ऐसा था, अभी क्या है, ऑनलाइन सिस्टम हो गया, ऑनलाइन प्रोसेस हो गया, तो एक ही बार आपको करना है और उसके अंदर जो जो पोर्ट से आपको Export करना है उसको इंक्लूड कर देना है, तो आपको दूसरी बार AD Code रजिस्ट्रेशन नहीं करना पड़ेगा। या फिर समझो अभी आपने मुंबई और मुद्रा का AD Code रजिस्ट्रेशन कर लिया, उसके बाद आपको कोलकाता से करना है तो उसमें आप ऑनलाइन ही अमेंडमेंट कर सकते हो और AD Code जो है रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन कर सकते हो। आईएस गेट की जो वेबसाइट है वहां पे ऑनलाइन में आप AD Code रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। अभी जो है AD Code रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस ऑनलाइन हो गया है और जो CHA है वो या एजेंट है वो AD Code रजिस्ट्रेशन करके देते हैं, तो एज ए एक्सपोर्टर आपको कोई टेंशन नहीं लेना है। तो AD Code रजिस्ट्रेशन करने का प्रोसेस जनरली क्या होता है कि समझो आपका पहली बार Export है तो CHA बोलेगा सर AD Code रजिस्टर्ड करना पड़ेगा। तो आपको क्या करना है, आपको आपकी बैंक में जाना है, वहां पे आपकी कंपनी के लेटर हेड पे आपको एक एप्लीकेशन देना है, we want to export our goods so we need AD code certificate और AD Code लेटर। तो ऐसा जो रिक्वेस्ट है वो आपको बैंक को देना है, बैंक वाले जो है आपको AD Code का लेटर इश्यू कर देंगे, वो लेटर आपको लेके CHA को देना है और उसके साथ में दूसरे डॉक्यूमेंट आपका IEC, आपका GST। और अभी क्या हो गया है, कोई भी ऑनलाइन एप्लीकेशन करना है तो डिजिटल सिग्नेचर लगता है। क्या लगता है? क्लास 3 डिजिटल सिग्नेचर लगता है। तो क्लास 3 का डिजिटल सिग्नेचर आपको CHA को देना रहेगा। तो CHA जो है आपका पहली बार Export करोगे तो पोर्ट रजिस्ट्रेशन आपका करके देगा। ये AD Code कस्टम वाले मांगते क्यों है, तो मैं आपको बता दूं, इसमें दो बेनिफिट है। एक तो Export का बेनिफिट कि जब हम Export करते हैं तो हमको गवर्नमेंट का बेनिफिट मिलता है, जैसे कि ड्यूटी ड्रॉबैक। तो वो सीधा जो ये अकाउंट दिया ना AD Code के अंदर जो हमने अकाउंट डिटेल दिया है उसके अंदर हमारा जो है गवर्नमेंट का बेनिफिट जमा होगा। मतलब AD Code के अंदर आपने जो बैंक का अकाउंट दिया है उसके अंदर जो है गवर्नमेंट का बेनिफिट आपको मिल जाएगा। दूसरा एक बेनिफिट है, गवर्नमेंट और आरबीआई का वॉच रहता है कि कितना Export हो रहा है, कितना import हो रहा है, कितना कितना पेमेंट ड्यू है, मतलब Export किया तो पेमेंट आ गया कि नहीं आ गया। तो पूरा गवर्नमेंट ने सिस्टम बनाया हुआ है, इसलिए पहली बार Export करते हैं तो AD Code मांगते हैं। तो ये AD Code जो है कोई बड़ी बात नहीं है, ये जनरल प्रोसेस का पार्ट है और वेरी सिंपल है। तो Export import करना है तो आपको AD Code से बिल्कुल नहीं डरना है, सिंपल प्रोसेस है। तो export import business जो है सरल है, कोई भी बंदा export import business कर सकता है, उसको राइट गाइडेंस मिलना चाहिए। राइट मेंटर के गाइडेंस के अंदर आप जो है सक्सेसफुल एक्सपोर्टर बन सकते हो। Thank you for watching this video. क्या आप step by step practically export import सीखना चाहते हो? Then join advance level export import practical training, everything about export import, जिसके अंदर 100% Export import सिखाने का गारंटी है with life time support. To registered call now. Let's go global together. Thank you.